हेलो एवरिवान, वेलकम तो डानमी के स्टाडी, आज की वीडियो का टॉपिक है आपका मेथेट्स ऑफ रिसर्च, यह लेस्न 6 है और लेस्न 6 का पार्ट 1 है, तो इसमें हम डिस्कास करेंगे सर्टिन टाइप अफ मेथेट्स फॉर्दर रिसर्च, तो बिसिकली यह निव तो मेथेट्स और टेक्नीक्स होती है, जिनके थ्रू हम रिसर्च कंडाक्ट करते हैं, या रिसर्च करते वक्त, जो भी मेथेट्स और टेक्नीक्स हम अपने रिसर्च में इन्वाल्व करते हैं, उनको हम मेथेट्स और टेक्नीक्स पोलते हैं, या मेथेट्स ऑफ रिसर्च तो यह methods of research हैं, जो कि आपके syllabus में दिये हुए हैं, उनके अलावा और भी different type of methods होते हैं, almost 16 methods होते हैं, 16 methods of research होते हैं, जो कि total होते हैं types of methods में, तो basically हम यह 5 discuss करने वाले हैं, यह 5 आपके में हैं exam के point of view से, तो चलिए स्टार्ट करते हैं मारे अज के वीडियो, तो पहला जो आप experimental research method, experimental research method में हम क्या करते हैं, देखे, experimental का जो term है, experimental का मतलब ही होता है कि कोई चीज ऐसी चीज जहां पर हम experiment कर रहे हैं, अब यहां पर हम experiment कर रहे हैं, तो it means क्या होगा, कि हम इसको एक lab में करेंगे, या फो या फिर किसी setting में करेंगे, ठीक है, तो यहां पर क्या होती है, जो कि labs में होती है या फिर जो कि एक मतलब किसी एक particular location पर होती है और यहां पर यह जो location होती है यह labs होती है तो यह सारी experiments जो कि हम labs में करते हैं और जहां पर हम चीजों को control कर सकते हैं जो variables होते है related to research उन variables को जो हम control करते हैं तो that type of research is known as experimental research methods तो यह जो methods होते हैं इनको अगर हम imply करते हैं किसी पी research में तो वो research आपके experimental research कहलाती है और यह जो methods होते हैं यह जो basically methods lab technologies पर based होते हैं उनको हम experimental research methods बोलते हैं तो this research method use qualitative data तो पहला जो इसका feature है वो यह है कि इस research में आप qualitative data लिखते हैं based on cause and effect relationship exist between the independent and dependent variable तो यहां पर हम करते हैं जो आपके different variables होते हैं उनमें से जो भी independent and dependent variable होते हैं उनके आपस में क्या cause and effect है क्या cause and effect relationship है उनके बीच में हम यह study करते हैं उसके अलावा हम उन जो variables हैं उनको control करते हैं और उनको check करते हैं कि उनका impact क्या है different type of situations पी या different type of variables पी अदब मालीजे कि आपका पहला variable है light और दूसा variable आपका कुछ और है या फिर मालीजे आपका पहला variable is age और दूसा variable है intelligence level जिसको हम IQ बहते हैं तो इस variable का इस पहा इंपक्त होगा या इस variable का इस पहाइपक्त होगा जिसके घिसे हैसे अपका before ID की कहा होती जाथ है आपका Lets की हिराण लेफर सबस्सद्राइब डिर तो यह हो ऊंह फर रिमेबृंबरेंस लेवल टो अ नहीं है इस तरीके से क्या है यह जो ही इज़रियों और जहां पर हम logical methods लगा रहें, तो वो आपके experimental research methods होते हैं, यहां पर special laboratories बनाई जाती हैं, जो special control conditions होते हैं, जिनके अंदर हम research conduct करते हैं, next time, अगर मैं बात करो, तो जो आपके experimental studies होते हैं, यह बहुत ही carefully किये जाते हैं, और बहुत ही controlled and structured environment में किये जाते हैं, इसके अलबा हम यहां पर यह देखते हैं कि क्या casual relationships है, phenomenon का, या फिर क्या आपस में उनके variables के बीच का relationship है, उसको हम identify करते हैं और उनको हम analyze करते हैं, जिसे मालिजे sound है, आपका light है, heat है, volume of work level है, तो ये सारी चीज़ों को हम manage करते हैं, experimental आपके research में, research methods में, तो हम इनको ये भी देख सकते हैं कि ये जो science, जो studies होती है, जो laboratories में studies होती है, इन में हम basically जो हम real world में नहीं कर सकते हैं, वो हम उसको करते हैं, वहाँ पर हम setting बनाते है real world जैसी जो हमारी settings होती है, जो हमारा laboratory होती है, वहाँ पर हम उसको settings बनाते है, real world की, बट वहाँ पर सारी conditions आपकी control होती है, इस वज़े से आप उनको better way में, artificially आप situation को create करते हो, और study आप better way में control कर पाते हो, तो researcher का क्या होता है, यहाँ पर जो control होता है, जो variables होते हैं, उ आपका यह हम use करते हैं research में, तो आपको अगर मैं और methods के बार में define करूं, जो experimental research methods के अंदर भी different type of methods है, वैसे तो आपके exam के point of view से नहीं होतना important है, यह जो different methods है, पर आपको बस information के लिए मैं आपको यह बताने वाली हूँ, तो quasi experimental design होती है, यह type of experimental method है, इसमें क्या होते है, हम कुछ जो हमारे hypothesis होते हैं, जो हमने complete cielo, a за all any hypothesis उनको eliminate करने के लिए हम यह research करते हैं, मतलब जब हम आपस बहुत सारे hypothesis होते हैं और उनमें से हमें कुछ को eliminate करना होते हैं, तो हम quasi experimental research conduct करते हैं, फिर आपका होता है true experimental design, यहां पे अगर हमेंë, बहुत सारे alternative hypotheses को Kommenda करना होते है तो हम true experimental design को conduct करते हैं उसके बाद होता है आपका single subject design जहां पे हमें experimental design में सिफ एक subject को study करना होता है या सिफ एक hypothesis को ही check out करना होता है उस variable उस पे impact देखना होता है वेरिबल का क्या impact हो रहा है उस particular study बे तो हम उसमें उस subject को या उस step के method को हम बोते है सिंगल subject design उसके बद आपका होता है meta analysis में क्या करते है जब को और पहले से मारे पास experimental data present होता है बद हमको उस experimental data को दुबारा से analyze करना होता है तो इस type के analysis को हम meta analysis बोलते है तो यह आपका हो गया experimental research method next है आपका descriptive research method descriptive research method का यहां पे क्या मतलब है यहां पे basically क्या होता है? यहां पे हम एक phenomena पड़ते है जो कि descriptive nature के होता है यहां पे control नहीं होता है variable का experimental में क्या था? वहां पे हम control कर लिय रहे था variable को descriptive में क्या है? यहां पे हम variable को control नहीं कर पा रहे है यहां पे हम जो यह methodology है आपकी research method है यह ज्यादातर फोकस करता है what of the research subject पर मतब कि research subject क्या है ना कि क्यूं है ठीके तो क्यूं पर हम नहीं आप पर study करते हैं हम क्या की study करते कि क्या है research हम क्यूं कर रहे हैं यह नहीं देखते हैं research का मतब क्या subject का research का इस पर फोकस करते हैं उसके अलावा descriptive research is a defined as a research method that describes the characteristics of the population of phenomena that is being studied. तो इसमें हम क्या define करते हैं हम उन characteristics की बात करते हैं जो हम जिसके लिए हम research conduct कर रहे हैं. जो भी अगर मांगिज़ आप किसी particular population को पढ़ रहे हो या आप marketing research कर रहे हो तो वहाँ पर क्या characteristics आप वो describe करोगे descriptive research में. आप क्या कर रहे हो यहां पर आप और observation method में बहुत ही effective तरीके से conduct कर रहे हो descriptive research को और इनमे क्या कर रहे हो आप quantitative and qualitative दोनों ही observation कर रहे हो चाहे आप qualitative करो चाहे quantitative observation करो दोनों ही आपके observation method के ही पार्ट होंगे. उसके बाद होता है case study method, case study method के थूँ भी हम आपका descriptive research method है वो conduct करते हैं, descriptive researches conduct करते हैं, इसमें क्या होता है कि हम case studies को analyze करते हैं, उनके थूँ हम किसी particular situation को देखते हैं और on the basis of that हम एक hypothesis को draw कर सकते हैं और उसके basis पे हम further scope को define करते हैं, क्या हमारी research का आगे का scope क्या होगा, या हमारी research का further हम क्या future में और क्या scope इसमें हम define कर सकते हैं, तो इसमें हम case studies, study of individual भी हो सकते है, study of a situation की भी study कर सकते हैं, ग्रूप की भी study करते हैं, तो यह जो method होता है, इसमें हम case study के थूँ किसी particular situation की या किसी particular group की study करते हैं, इन आपका आता है survey research, survey के बारे में आपको पता है यह survey क्या होता है कि आपस में हम जब बहुत सारे हमारे respondents होते हैं और उनसे हम answers को collect कर दें थ्रूवेस, through questionnaires, through polls और यह जो सारी methods होते हो उनको survey research क्याते हैं तो descriptive research अगर आप conduct करने वाले हो तो उसमे आप survey भी method ले सकते हो अगर आप चीज़ों करना चाहते हो तो यहां में क्या है survey method में चीज़ों को control नहीं कर सकते हो आपने question frame out कर दिया आप वो चाहिए जैसे answers दें यह उनके ओपर depend करते हैं तो यह आपके क्या हो गए यह आपके uncontrollable situations हो गए जिनको इन following methods से आप इनको कर सकते हो conduct नेक्स है आपका historical research method historical research method क्या होता है historical research methods में हम वो field of study चूस करते हैं जो कि आपका past trend के ओपर based होता है जिक है historical जो term में अपका historical historical का मतलब है वो चीज़ों को study करना जो कि पहले हो चुके हैं या उनको दुबारा से study करें हम उनको समझने के कोशिश करें the process of learning and understanding the background and growth of a chosen field of study or profession can offer insight into organizational culture, current trend and future possibilities तो हम हम हिस्टोरिकल research करते क्यों है देखें तो हम हम हिस्टोरिकल research करते तो इसका purpose यह होता है कि अगर same event आपका future में तो हम इसमें कैसी चीज़ों को apply करेंगे, किस तरीके से उन चीज़ों को control कर सकते या क्या उनका possible outcome होगा जैसे मालीची की 2008 में recession हुआ था तो उसके बद बहुत सार रिसर्च हूँ या मालीची मैं अभी एक research कर्णाट करूं जिसमें मैं study करो 2008 के recession की की रिसर्च करें हम उनका इस्टाइप है कि वे खड़े, कि उसके बदेम देतध में जूसर्च करते का कि अवे बद में में ही तरीके की हर्थ खड़ानी के या व tą का मधर ओनका है अफुलिते में का कि जाक्त एल पास नीच्पेडर क्यां करते pięć Rich भात्तों है उस नो भात्ती है इस्थ अरिकले डिस के लिए रिट म मेधेश करें तो उन भी है के इस्थॉरीकल चीजें उनको करना नहीं के लिए te रख्याहिए तो ऑनन सब क्या बोलते है शोन सब क्या ऩाल ጥ कि इस्थ्टयो पोलते हैँ दिंग आइस्थी बन जाती है वो दीरे दीरे उसमें evolution होते है दीरे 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 उसके origin होती है तो इसलिए बहुत जादा important है कि historical research के वारे में पता हो क्योंकि हर एक चीज की अगर आप research करते हो तो उसमें कहीं न कहीं उसका historical उसका origin है वो आपको research करना ही पड़ता है next year आपका हम यह बोल सकते हैं कि both qualitative and quantitative दोनों ही variables में use होता है अगर आप historical research को conduct करें हो जैसे कि मैंने अब आपको example दिया कि मैं 2008 के recession की बात करियो तो 2008 के recession पर मैंने बोला कि मुझे economic trend चाहिए होगा उसम के newspaper articles चाहिए होगे तो newspaper articles क्या होगे आपके यह होगे आपके qualitative methods ठीके qualitative variable ह होगे quantitative में आपके trend analysis और यह सारी चीज़ आ गई तो इस तरीके से जो data हम collect करते हैं वो दोनों ही collect करते हैं qualitative data करते हैं और हम उनकी quantitative data भी collect करते हैं और उसी तरह हम variable जो सेट करते हैं जो आरा further variable जिन पर में study करने वाले हैं जो हमारे independent variable है वो भी हमारे दोनों ही तरीके के हो स सकते हैं वो भी हमारे qualitative भी हो सकते हैं और quantity भी हो सकते हैं once the decision is made to conduct historical research there are steps that should be followed to achieve a reliable result historical method of research are the process of systematically examined and accounting of what is what has happened in the past it is not fact and dates or even a description of past event the dynamic account of past event that involved and interpretation attempts for capturing of nuance, stat and ideas that event तो अब ये देखे बड़े आपको बता है कि में बेपस newspaper clipping होनी चाहिए और cuttings होनी चाहिए और इसके अलाब में पास trend analysis के वो डेटास पर इसके नहीं कि सब डेटास के थूह ही मैं उसको conduct कर लोगी उसके साथ साथ क्या उसका impact था क्या उस time का basic event क्या हुआ था वो सारी ची वो हम ले सकते हैं वहां से फिर उसके मदब कि स्केंडरी सोस हो सकते हैं जिनको हम टास्टरी सोस पी बोलते हैं जहां से हम research conduct कर रहे हो और जिस तरीके से उस time पे history लिखी गई है वो सारी चीजों को हम conduct करके लेके उन methods के basis पे हम historical research आपकी conduct करते हैं तो I hope आपको यह तीनों कॉंटिटिटिव मेथेड और रिसर्च चुह है वो का आपका कवा करेंगे थैंक्यू सो मच टीप ओन वाचिंग की बनाने